हेलो दोस्तों कैसे हो आप सब आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ मेरा नाम है रंजना और मेरे चैनल रंजना कोकिंग हॉम क्रेटर पर आपका स्वागत है तो चलिए आज मैं बनाने जा रही हूँ बिल्कुल आसान तरीके से और भौती टेश्टी लगने वाली भिंडी की सबजी अगर आपने इस भिंडी की सबजी को बना लिया तो आपके बच्चे तो इसे चट कर जाएंगे और बड़े खुशो करके खाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं यह मैंने खुश भिंडी ले ली थी इनको अच्छे से ढह करके चोप कल लिया है और यह कुछ प्याज है त्यून प्याज है और दो हरी मिर्च इनको भी अच्छे से ढह करके छे लिया ही अगर आपने इस भिंडी की सबजी को अपने बच्चों के लेंच में या आपके हस्बंड ओफिस जाते हैं उनके लेंच में दे दी तो वो पेट भरके खाना खाएंगे और बड़े खुश हो जाएंगे तो ये लेंच में देने के लिए एक अच्छा उप्शन है आप जरू ट्राइ करिएगा आप देख सकते हैं मैंने प्याज को लंबे लंबे पीसीज में चौप कर लिया है देखिए सारे प्याज को मैंने लंबे लंबे पीसीज में चौप किया है और ये हरी मिर्च है इनको मै ले सकते हैं जो आपके घर में पसंद करते हैं तेल गरम होने के बाद में अब इसमें डालेंगे एक टीस्पून जीरा और एक पींच हींग इन सब को अच्छे से चटकने के बाद में जो मैंने हरी मिर्च काटके रखी थी उनको फिर इसके बार में डालेंगे प्याज जिनको हमने चौप करके रखा था उनको प्याज डालने के बाद में अच्छे से हमें प्याज को भुनना है देखिए चला चला करके ता कि प्याज में कच्छा पन्नार है और ये खाने में टेश्टी लगे देखिए में प्याज को अच्छे से भुन नूँगी ता कि प्याज अच्छे से भुन जाए और सौफ्ट हो जाए देखिए हमें प्याज को हलका गुलाबी कलरी करना है ज्यादा डार कलर की नहीं भूननी है अब इसमें डालेंगे मसाले एक टीसपून मैंने हल्थी पाउडर डाला है और एक टीसपून लाल मिर्च पाउडर और दो टीसपून धनिया पाउडर और अब इसमें डालेंगे हम कलर के लिए कश्मीरी लाल मिर्च और अब डालेंगे स्वाध अनुसार नमाद और मसालों को अच्छे से इन सब भूल लेना है डालने के बाद में हमें मिल्च कर देना है बड़े तरीके से बूर गए हैं आप देख सकते हैं, आप चाहे तो इसमें और भी कोई मसाले एड़ कर सकते हैं, जो आपको पसंद हो, मैं बिल्कुल सिंपल तरीके से बना रही हूं, और अब इसमें डाल देंगे बिंडी, बिंडी डालने के बाद में बिंडी को भी अच्छे से मिक्स कर देना है, ताकि वो आप देख सकते हैं, कितनी बढ़िया लग रही है देखने में, अब इसको हमें डख करके पकाना है, किसी भी एक बरतर से डख देंगे, इसमें पानी नहीं डालना है, बिंडी को हमें ऐसे ही पकाना है, अब हम इसको एक बार फिर चेक कर लेंगे, और इसको अच्छे से मिक तले में लगे नहीं और अच्छे से पक जाए देखें भिंडी हमारे अच्छे से बन करके तैयार हो गई है मैं आपको एक बार फिर इसको मिक्स करके दिखाती हूं देखें भिंडी अच्छे से पक चुकी है और बिल्कुल खिली खिली भिंडी बनी है देखें कितनी टेश्टी लग रही है अब इसमें डालेंगे हम नीबू का रस भिंडी में डालने से भिंडी की सबजी इतनी टेश्टी लगती है आप नीमबू के रस्पो इसकी भी कर सकते हैं इसकी जगे आप आमचूर पावडर भी डाल सकते हैं उससे भी सबजी टेश्टी लबन दी है देखे मैंने इनको फिर अच्छे से मिक्स कर दिया है ताकि नीमबू का रस अच्छे से मिक्स हो जाए सबजी के अंदर देखे सबजी अच्छे से बन करके तैयार है मैं आपको एक बार फिर दिखा देती हूँ देखे कितनी टेश्टी लग रही है देखनी में आप चाहे तो इसे रोटी प्राठो के साथ भी सर्व कर सकते हैं उनके साथ भी यह बहुत टेश्टी लगती है देखे अब मैं आपको इसे सर्व करके दिखाती हूँ अब हम एक बार ले लेंगे और इस सबजी को इसमें सर्व करेंगे देखे कितनी टेश्टी लग रही है और बहुत चल्दी बन के तैयार हो जाती है आप इस सबजी को एक बार जरूर ट्राई कीजिए प्लीज मेरी आपसे एक रिक्वेश्ट है अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और मेरी वीडियो को जादा से जादा शेर कीजिए हम फिर मिलेंगे एक और बहतनी रेस्पी के साथ तब तक के लिए बाई बाई एंड टेक केर